नमस्कार दोस्तो आज की वीडियो कुछ अलग टाइब की वीडियो है क्यों कि आज हम आपको बताएंगे मैट के बारे में क्यों कि आज से हम मैट की कुस्ती बताएंगे आपको मैट पर कैसे लड़ा जाता है कैसे नहीं लड़ा जाता है तो आज मैट के बारे में बताएंग अगली वीडियो में हो आपको बताएंगे कि पाइंगे कि रहे को सिदह पर कि इस अब और आपको बता रहे कि बीच का गॉला होता है उ-समेंटिय का अ-ग पर यह होता है पूरा रैड प्र अ-ग यह रैस तक होता है नानमींटर गा दोस्तों ये है middle point ये बीच का गोला देख रहे हैं यार ये है middle point यहां से पहलमान कुस्ती की सुरुआत करते हैं इसके अलावा ये red line दीख रही है आपको ये वाली red line यहां तक पहलमान सेफ हैं इसी के अंदर कुस्ती लड़ते हैं इसे बाहर जाएंगे तो point दे बेठेगा पहलमान या रेड को मिला दे पूरा गोला तो 9 मीटर का होता है और रेड को छोड़के होता है 7 मीटर का और ये पूरा मैट होता है 12 मीटर का हरेक बुजा इसकी 12 मीटर की होती है गुस्टे आफ यह देखा कि मयट के बारे में अब आपको बताने एक इसमें पुस्त ही लड़ने के लिए चाहिए को ये है कश्ट यह जरूरी है होना ही चाहिए कंबल सबीध और ये होते हरे जूते होने के वहां चाहिए तो दोस्तो आपने देखा कि कस्टुम भी ज़रूरी है जुद्धे भी जरूरी है और मैट के बारे में आपको हमने बता है क्योंकि आज हम ज्जादातरे वीडियो मैट बहीं बनाएंगे इसका एक रीजन है क्योंकि ज्यादातरे कंपटीसन मैट पर ही होते हैं कि कोई भी कमपटीज अनौ यूनिवर्स्टी लेविल का हो कैसा भी मिट्टि में नहीं होते हैं तो आज को आज से हम मिट्टी के दप बहुत कम बताएंगे और आप को हम मेट्प पहीं बताएंगे जादा तरह दप और आप तो जानते ही होंगे कि इसमें बेटिंग की कुस् पूर नीचे बढ़ते रहते हैं अंब यह प्रीश्टायल की बात हो रही है एक ग्रीक औरोमन अलग होती है वह भी मेट बलड़ी जाती है मगर वो खड़े-खड़े आतों के द्वार अलगी जाती है यह है freestyle हम आपको freestyle के बारे में बता रहे हैं जो कुछ बता रहे हैं तो अगली वीडियो में हम आपको यह दाव होते हैं उसमें कितने पॉंट लगते हैं उसके बाहर निकलोगे red line के तो कितने पॉंट होंगे और न चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है हमारे को सब्सक्राइब कीजिएगा प्ली और लाइक भी कीजिएगा